नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का RipoN Study Point में एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों मैं बता दूं कि यूपीटीईटी के पेपर को लेकर अभी भी सस्पिशन बना हुआ है कि कैंसिल होगा कि क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे एक बहुत ही बड़ी अपडेट आई है यूपीटीईटी से रिलेटेड। तो यहाँ पे कह रहे हैं यूपीटीईटी 2021 अपडेट, यूपी में स्थगित हुए दो बड़े एग्जाम, यूपीटीईटी पर भी खतरा। तो देखिए ये क्या कह रहा है, बोर्ड की तरफ से यह कहा जा चुका है कि यूपीटीईटी परीक्षा पर का तय शेड्यूल पर ही होगा, डेट आगे नहीं बढ़ाई जाएगी। ये कह रहे हैं कि डेट आगे नहीं बढ़ाई जाएगी, लेकिन लोगों का विरोध देखिए, लड़कों का विरोध, लड़के किस तरीके से क्या कर रहे हैं उनका मैं दिखा रहा हूँ आपको। यहाँ देखिए कहा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में शिक्षा पात्रता परीक्षा रविवार तेईस जनवरी को आयोजित की जानी है। परीक्षा से परीक्षा पहले 28 नवंबर को आयोजित होनी थी, जिसमें पेपर लीक की घटना के बाद कैंसिल कर दिया गया था। छात्रों के कड़े विरोध के बाद एग्जाम को 23 जनवरी के लिए शेड्यूल कर दिया गया है। अब परीक्षा पर कोरोना का खतरा मंडराता दिख रहा है। हालांकि बोर्ड की तरफ से यह कहा जा चुका है कि परीक्षा तय शेड्यूल पर ही होगी और डेट आगे नहीं बढ़ाई जाएगी। ये कह रहे हैं कि डेट आगे नहीं बढ़ाई जा रही है, जबकि दो तीन लगभग सभी परीक्षाओं का अभी मैं आपको नीचे दिखाऊंगा कि हर एक परीक्षा कैंसिल हो चुकी है, लेकिन ये यूपी टेट वालों को क्यों नहीं आगे बढ़ाया जा रहा है, क्या रीज़न है, आखिर क्यों ये लोग आगे नहीं बढ़ा रहे हैं, जबकि आगे कोई एग्जाम भी नहीं, इनके वैकेंसी भी नहीं है, अभी कोई वैकेंसी भी नहीं दी है गवर्नमेंट, तो गवर्नमेंट को तो आगे बढ़ा देनी चाहिए। क्योंकि देखिए ऐसे में बहुत यूपी टेट के लड़के हैं जिनको कोरोना हो चुका है ऑलरेडी, वो लोग अपना मतलब घर पे सेपरेट रूम में रह रहे हैं, बचे हैं किसी तरीके से। अब मान लीजिए वो लोग जाएंगे तो छूने से कोरोना वगैरह तो फैल ही सकता है, लेकिन अब गवर्नमेंट की जो मर्जी वो करा रहे हैं लोग, वो कह रहे हैं कि नहीं कैंसिल नहीं होगी। फिर भी आगे हम आप लोगों को और भी जानकारी बता रहे हैं, इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखते रहिए और अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी करिए और वीडियो को लाइक भी करिए। बता दें कि यूपी में इसी तरह साप्ताहिक यूपी पीएससी ने पीसीएस मेंस की परीक्षा 28 जनवरी, 28 जनवरी से 31 जनवरी तक थी, ये भी कैंसिल हो गया, ठीक। और उसके बाद से यूपी पीसीएस ने पीटी के तहत महिला स्वास्थ्यकर्मी की 25,000 भर्ती, जो अभी एनएम वाली जो भर्ती आई थी 25,000, उसका भी एग्जाम कैंसिल हो गया। अब यहाँ पे देखिए ये आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण है। ये देखिए प्रदेश में अन्य सभी परीक्षाओं में स्थगित होने के बाद भी यह संभावना दिख रही है कि यूपी टीईटी एग्जाम भी स्थगित किया जा सकता है। इसके संबंध में जल्द कोई निर्णय लिया जा सकता है। बता दें कि प्रशासन की तरफ से परीक्षा की सभी तैयारी पूर्ण हो चुकी है। देखिए यहाँ पे कहा जा रहा है कि जल्द ही कुछ निर्णय लिया जा सकता है कि यूपी टीईटी का एग्जाम कैंसिल होगा कि नहीं होगा, लेकिन परीक्षा, प्रशासन की तरफ से परीक्षा की पूर्ण रूप से तैयारी कर दिया गया है। एग्जाम सेंटर के लिए एसओपी भेज दी गई है और उम्मीदवार को नए एडमिट कार्ड भी जारी कर दिया गया है किसी भी ताज़ा अपडेट के लिए। तो जैसे कि आप जानते हैं कि सभी लोगों का एडमिट कार्ड भी आ गया है और क्या है कि और एग्जाम सेंटर पे या एसओपी भी भेज दिया गया। अब आइए आगे छोटी सी एक और अपडेट है, उसको मैं आप लोगों को बता देता हूँ।
तो देखिए दोस्तों, मैं आप लोगों के लिए हर एक तरीके से सोचता हूं कि आप लोगों को हर एक न्यूज़ मिल जाए, इसलिए मैं हर एक जगहों से ढूंढ ढूंढ करके आप लोगों के लिए न्यूज़ लेकर के आता रहता हूं। तो देखिए यहाँ पे क्या कर रहा है, अभ्यर्थी कर सकेंगे मुफ्त मुफ्त में यात्रा चौबीस बाईस से चौबीस जनवरी तक मिलेगा फायदा, जाने गाइडलाइन। हम कह रहे हैं कि यात्रा हम कैसे करेंगे, क्योंकि सभी लोगों का एक ही ज़िला में, जैसे हमारा ज़िला है देवरिया, तो हमारा देवरिया ज़िला में ही है, हमें वहाँ बस से आने जाने का वो प्राप्त ही नहीं है, वो रूट ही नहीं है। तो ये लोग मतलब इसका क्या मतलब है, ये क्यों कर रहे हैं ये लोग, इसका तो कोई मतलब है नहीं, क्योंकि ये लोग जो यात्रा भत्ता फ्री कर रहे हैं तो इसका तो कोई मतलब दिख नहीं रहा है हमें, क्योंकि हम ऑटो से जाएंगे, ऑटो वाला तो पैसा मांगेगा। इसमें फिर आगे इन लोगों ने ये भी कहा है कि यूपी टीईटी का छः से पाँच से छः छः फोटो कापी, यहाँ देखिए दोस्तों, यहाँ पे सॉरी, यहाँ पे ये कह रहे थे कि छः छः फो, फोटो कापी करके रखे एडमिट कार्ड की। तो छः फोटो कापी करने का मतलब ये हो गया कि आप लोग क्या करेंगे, जिस भी बस से जाएंगे, जिस तो बस ड्राइवर वो आपसे फ़ोटो कापी मांगेगा, तो फिर आपको वो फ़ोटो कापी देनी पड़ेगी, ये बात है। तो फिर हालांकि हम कह रहे हैं कि अपने ही ज़िले में जब है तो हमें बस से जाने का सौभाग्य ही नहीं प्राप्त होगा, तो हम कहाँ से फ़ोटो कापी देंगे। तो ऐसे मतलब आप लोग अपना सुविधा देखिएगा, ये फ्री मुफ्त यात्रा के चक्कर में मत रहिएगा। आप लोग एग्जाम सेंटर पे कोशिश करिएगा एक घंटा पहले ही पहुंच जाइए, जैसे भी पहुंचना हो, अपनी बाइक या फिर अपना ऑटो वगैरह का रास्ता सही है, जिसके लिए उसके लिए ये चीज़ें हैं जिनका रोड पे है, जिनके रोड पे मतलब बस चलती है वो भी गवर्नमेंट बस लेगा और कोई बस लेगा नहीं, तो उन लोगों को क्या करना, अपना सिग्नेचर करके उनको दे देना। यही सारी बातें इसमें लिखा गया है। मैं आप लोगों को यदि कहेंगे तो इसका मैं वो दे दूंगा, लिंक दे दूंगा। तो चलिए दोस्तों, यदि वीडियो अच्छा लग रहा हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा, आप लोगों को क्या लगता है पेपर कैंसिल होना चाहिए नहीं होना चाहिए। हर एक न्यूज़ मैं यहीं से अपडेट करता हूँ। तो दोस्तों चलिए मिलेंगे अब अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।